बच्चों आज हम क्या रीड कर रहे हैं? आज हम रीड कर रहे हैं लेसन नमबर थर्टीन दा वोईस ओफ पंच मिस पंचों की आवाज ओके तो क्लास को स्टार्ट करने से पहले सभी बच्चे अपनी बुक्स ओपन कर लीजे और में साथ रीड करना स्टार्ट के ज़िए ओके बच्चों लेसन नमबर थर्टीन जो है हमारा दा वोईस ओफ पंच मिस पंचों की आवाज ये किस ने लिखी है? ये मुझी प्रेमचंदर ने लिखी है मुझी प्रेमचंदर जो की एक महान लिट्रेटर है उन्हीं की एक पंच परमेश्वर में से एक ये दा वोईस ओफ ये कहानी ली गई है ओके चली तो अब हम अपने लेसन को स्टार्ट करते हैं इसको किस ने लिखा है मुझी प्रेमचंद ने इसको लिखा है This is the story of two friends ये जो कहानी है ये दो दोस्तों की कहानी है और वो दोस्त कौन है जुमन शेक और अल्गु चोदरी कौन कौन है जुमन शेक और अल्गु चोदरी दो दोस्ते हैं जिनकी ये कहानी है जुमन शेक और अल्गु चोदरी वर बोसम फ्रेंड्स जुमन शेक और जो अल्गु चोदरी है वो बहुत ही गहरे दोस्ते हैं उनमें इतनी गहरी मितरता है बहुत ही गहरे वो दोस्ते हैं सची मितरता जिसको बोलते हैं इतनी घहरी दोस्ती है, इतनी स्ट्रोंग दोस्ती है उनकी कि अगर एक दोस्त गाउन से भार जाता है, तो जो दूसरा दोस्त होता है, वो उसकी फैमिली का ध्यान रखता है जुमन had a maternal aunt, जुमन की एक maternal aunt है, maternal aunt means mommy, she had some property जिनके पास कुछ प्रोपर्टी है, कुछ जायदाद है जुमन assured her to look after her if she transferred the property on his name जुमन जो है, वो अपनी मामी को जो maternal aunt है, उनको विश्वास दिलाता है, उनकी देखवाल करता है कि ताकि वो अपनी property किसके नाम कर दे, जुमन के नाम कर दे Since his aunt had no child, जो aunt थी, जुमन की जो aunt थी, maternal aunt जो थी, उनका कोई child नहीं था, उनका कोई बच्चा नहीं था She transferred the property to him with an understanding that he would look after her I've ended upgaard, अब उन्होंने समझ दारी से सोचा कि मेरा तो कोई बच्चा है नहीं और जो भी मेरी देखवाल करता है, वो कुण करता है, तो क्योँणा, मैं अपनी सारी property, जुमन के नाम कर दूँ क्योंकि जुमन ही मेरी सब देखवाल करता है और आगे भी जुमन ही मेरी देखवाल करेगा Until they got the registry of the property on their own name अब जो जुमन की मेटल नाल aunt होती है उन्होंने property किसके नाम कर दी? जुमन के नाम कर दी जुमन and his wife should pay much attention to their aunt जुमन और जो जुमन की wife थी वो दोनों जब तक उनकी property जो मेटल नाल aunt की property जुमन के नाम नहीं हुई थी तब तक वो उनका बहुत ही अच्छे से खयाल रखते थे दोनों जुमन और उसकी wife As it had done और जब उनकी जब मेटल आंट ने अपनी property जुमन के नाम कर दी तो क्या हुआ? He become rude to her because our bitterness came in the behavior of his wife at the thought of little food that the old lady जब उन्होंने अपनी property जुमन के नाम कर दी तो जो जुमन की wife और उसका behavior change हो गया Means वो उनके साथ में rude behavior करने लगी Means उनको उनके बीच में करवाहट आ गई जुमन की wife जब भी वो उनको खाना देती थी तो भी उनको कुछ ना कुछ वो कहती रहती थी Now come to the next page Wanted every day, she swallowed the abuse at the time of giving food by his wife But when the patient crossed the limit, she spoke the जुमन अब जो जुमन की wife ती वो जब भी maternal aunt ती जुमन की जो मामी ती उनको जब भी खाना देने के लिए जाती थी तो वो मतलब गाली दियकर उनसे बात करती थी उनसे मतलब अच्छे तरह से उनसे बात नहीं करती थी सीधे मूँ उनसे बात नहीं करती थी और ये देखने के बाद जब जुम्मन की जो मामी थी उनकर जो धेरियता वो खतम हो गया तो उन्होंने किसको बोला? उन्होंने जुम्मन से कहा My son, I realized that I am not like in your house So I am being illiterate for the couple of the month My son, means मेरे बेटे, मुझे ये realize हो गया है कि मैं इस घर में रहने लाइक नहीं हूँ मैं तो अनपनूँ तो मैं कुछ महिने के लिए यहाँ से चली जाती हूँ Kindly give me monthly allowance so that I can make my own food in a separate kitchen तो वो कहती है कि तुम मुझे monthly allowance दिया करो Means monthly पैसे दिया करो मेरे खर्चे के लिए खाने के लिए ताकि मैं अपनी अलग किचिन में अपना खाना बना सकूँ Does the money grow on tree from where will I give you monthly allowance? Be patient, said Juman and went outside अब Juman अपनी मामी से कहता है कि पैसे क्या पेड़ पे होगते हैं जो मैं आपको महीने के allowance दो, महीने के पैसे दूँ हर महीने आपको पैसे दूँ दे दे रखो और ये कहकर Juman क्या होता है वहाँ से चला जाता है This made his aunt very angry and she took her case to the village panchayat अब ये बात सुनकर जो Juman की aunt थी उनको बहुती जादा गुस्सा आ जाता है और वो अपना case कहाँ पर लेकर जाती है गाओं के panchayat में वो अपना ये case लेकर जाती है So class आज का हम lesson यहाँ तक stop करते हैं Next class में हम अपने lesson को continue करेंगे और आगे की story read करेंगे So I hope बच्चो आप घर पर जहां तक हमने आपको पढ़ाया है आप इसको अच्छे से read out करेंगे और lesson को समझेंगे Okay, thank you